राधे राधे बंदुओं बहुत स्वागत है आपका जोतिस धर्म चैनल पर बंदुओं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे राहू के रासी परवर्तन का प्रभाब कन्या रासी और लग्न वाली जात्कों पर किस तरह से पड़ेगा बंदुओं जोतिस सास्त्र में राहू का विसेश स्थान है राहू 18 महीने बाद रासी परवर्तन करते हैं इसलिए जोतिस सास्त्र में राहू के रासी परवर्तन का आकलन विस्तार कूर्वप किया जाता है क्योंकि इनके रासी परवर्तन का प्रभाब हर रासी के जातक पर प और यहां 30 अक्टूबर तक रहेंगे उसके बाद राहू आपके सप्तम भाव यानि कि गुरू की रासी मीन में संचरण करेंगे बंधो इन 18 महिने में राहू से आपको किस तरह के परिणाम मिले उसकी चर्चा सबसे पहले करते हैं राहू अस्टम भाव में बैठें गुरू राहू का चांडार योग बना राहू की सत्र रासी है मेश रासी अस्टम भाव आकसमिक गठनाओं का भाव है यहां बैठ करके राहू ने आपको आकसमिक हानिया दी आकसमिक दुरगटनाएं दी इसके साथ ही विदेश संबंधी मामले भी आपके लटके रहें यद यहां पैठे राहू की दृष्टी की बात की जाए तो यह आपके द्वादस भाब पर थी यानि बै भाब पर थी फिजूर के खर्चे कराए कोट कचरी के मामलों में आपको फसाया इसके बाद राहू की सात्मी दृष्टी की बात की जाए तो यह आपके धन भाब पर थी और धन भ कि यहां बैठे राहु की यद नौवी द्रश्टी की बात की जाए तो यह भाव जो है माता का भाव है भूम बहन का भाव है तो यहां पर आपको प्रॉपर्टी लेने से रोका यदे आपने कोई प्रॉपर्टी ली तो वो विवाद में फच गई माता के साथ भी आपके द्रश्टी में चले जाएंगे और गुरु यहां स्वतंत्र भाव से बैठेंगे यानि कि गुरु अब तीस अक्टूबर के बाद से अपने उत्तम फल देंगे यानि कि गुरु के फल आपको यदे वैभाव पर देखा जाए तो आपको लाप्राप्त होगा विदेश सम्म मनिन का बाव है आपके बैपार का बाव है और व्यापारेक साज़ेदारी की सबसे पहले करते हैं राव के सप्तमबाभ में बैठने का ऐसे क्या खिल प्राप्त होगा बंदू यहां बैठकर के राहो आथ्थिक लाव कवकु कराएंगे श्य era Woo five श्रों के क्रच dur को रोकेंगे तो ब्यापार में यहां पर बैठ करके राहू आपकी आर्थिक इस्तती को मजबूत करने वाले होंगे ब्यापार में आपको लाव के अवसर प्राप्त होंगे यह ग्रहस्त जीवन की बात की जाए तो इसको आपको समाल के रखना होगा यहां बैठ करके राहू आपके घ्रहस्त जीवन को बिगाड़ने की कोसिस करते हैं तो आप अपने पत्नी के साथ बैचारिक मत्वेद या बाद विवाद की इस्तती से बचने की कोसिस करें ऐसी इस्तती ना बनने दें यदे यहां बैटे राहू की ब्यापार में साज्यदारी की बात करें तो यदे आप कोई नई साज्यदारी करने जा रहे हैं तो बहुत सोच विचार करके निर्णे लें और उसके बाद ही किसी साज्यदारी की तरफ आगे बढ़ें यदे आपकी कोई साज्यदारी पहले से च चाया ग्रह है राहू अचानक से बहुत कुछ करते हैं यानि अचानक से लाब देने वाले होते हैं अचानक से ही आपके लाबों को बेगाड़ने वाले होते हैं तो आप से सुरू से ही हम कहके चलेंगे कि आप कोई भी काम करने जाएं इस 18 महीने में तो आप पहले सोच विच एकादस भाब को देखेंगे लाब भाब को तो आपकी आर्थिक इस्तती को मजबूद करेंगे लंबे समेश के लिए आप कोई निवेज ब्यापार में करते हैं तो उससे आपको लाब प्राप्त होगा नौकरी में आपको वेतन बर्दी के साथ पदोन्यती होगी ब्यापार में या कोई बदलाब इस दर्मयान करना चाहते हैं तो सोस समझ करके निड़ने लें और इसके साथ ही जो लोग स्टॉक मार्केट या सेर बजार में निवेश करते हैं तो वो पहले मार्केट की इस्तती क को समझें उसके बाद ही सोस समझ करके निवेश करें तो आपको लाग होगा बंदु अब राहू की सब्तन दृष्टी की बात करते हैं यह मन और व्यक्तित्व है तो यहां बैठ करके यानि राहू की सीधी दृष्टी आपके प्रथम भाब पर होगी तो यहां पर दृष् इसलिए जब कभी कोई निड़ने की इस्तती ऐसी आए और आप निड़ने ना ले पा रहे हो तो उस हितैसी के पास जाए जिससे आपको लाभ प्राप्त हो जो आपको सही दिशा दिखाए नोकरी या ब्यापार में कोई बदलाब कर रहे हैं तो वहां भी आप सो समझ करके ह आगे बढ़ें देख लें कि अदमें नोकरी में परवर्तन कर रहा हूं तो किस तरह के लाभ हैं यहां पहले से हूं वह अच्छा है या नया परवर्तन अच्छा होगा अग्यात बहें आपको यहां बैठ करके आपके मन पर राहु देंगे ब्यर्थ के बाद विवास से यानि के आपके पराक्रम भाब पर होगी छोटे बहाई बैनों के छोटी यात्राओं के बहाब पर होगी यहां से द्रश्टी डालकर राहु आपके पराक्रम भाब में बर्दी करेंगे क्योंकि यह मंगर की रासी है यहां से सनी का भी द्रश्टी संबन आपके पराक्रम भ कुरिक की यात्राएं हो सकती हैं लेकिन आपको थोड़ा सा यात्राओं के दोरान अपने स्वास्थ को सभाल करके रखना होगा तो बंदू पिछले 18 महिने में आपने जो कस्ट यहां पर भूगे हैं अब आम कुष्टों से निकल करके आगे बढ़ने का समय आ गया है राहू क का रासी परवर्तन कन्या रासी और लगनवालों के लिए बहुत अच्छे परणाम देने वाला होगा अब कुछ उपाए के जरिए आप इस लाव को और अधिक अपने लिए लावकारी बना सकते हैं इसलिए कन्या रासी और लगनवाले लोग सूर्य देव को अर्ग प्रद दिखाई देंगे यानि पिछले दिनों की सारी समस्याओं को भूल जाए सकारत्मक सोच सकारत्मुचा के साथ आगे बढ़िए लेकिन कोई भी निर्णे बहुत सोच समझ करके ले तो राहू का रासी परवर्तन आपके लिए बहुत उत्तम होगा बंधू आपको वीडियो क कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिखें यदे आपका कोई सवाल है आप वाट्सप नमबर पर लिखें हम उसका जवाब अवश्य देंगे राधे राधे